Hello friends, welcome to ixambee. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Capital Conservation Buffer और Counter Cyclical Buffer. ये दोनों टर्मिनोलॉजी जो है बासेल नॉर्म थ्री से रिलेटेड है, ठीक है। और ये बासेल नॉर्म थ्री किसने लॉन्च किया है? ब्यूरो ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट, ठीक है। तो ये बासेल नॉर्म थ्री जो है ये बैंकिंग हेल्थ से रिलेटेड है और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी से रिलेटेड है, बैंकिंग हेल्थ। तो इस वीडियो में हमको समझना है कि ये काउंटर Capital Conservation Buffer और Counter Cyclical Buffer, ठीक है, ये दोनों चीजें के क्या है, इसके पीछे क्या कंसेप्ट है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसका सिग्निफिकेंस क्या है, वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। तो <clears throat> इसके पहले कि हम वीडियो स्टार्ट करें, मैं आपको बता दूं कि RBI courses पे अभी फ्लैट फोर्टी परसेंट शुरू है on all on all RBI courses, ठीक है, ग्रेड बी के। तो और NABARD भी नेक्स्ट मंथ ड्यू है, तो उस पे भी फोर्टी परसेंट, उस NABARD के ग्रेड ए के सभी कोर्सेज पे हमने फोर्टी परसेंट फ्लैट डिस्काउंट दिया है। आप अगर आपका सिलेक्शन इंश्योर अगर करना चाहते हैं तो you can enrol with ixambee, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं कि भाई पहले देखते हैं Capital Conservation Buffer होता क्या है, ठीक है। ये Capital Conservation Buffer होता क्या है देखते हैं। ये जो पैराग्राफ है ये मैंने लिया है बी आई एस की साइट से, bureau of international settlement. Bureau of international settlement के साइट पे Basel norm three, Basel norm three से रिलेटेड काफी सारा मटेरियल दिया है, है ना। और उसमें उन्होंने ये भी दिया है कि भाई Capital Conservation Buffer क्या है। तो ये जो पैराग्राफ है ये आपको समझाएगा कि Capital Conservation Buffer क्या है, है ना। बट ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज में इन्होंने यहाँ पे दिया है। कंसेप्चुअली ये क्या होता है Capital Conservation Buffer, वो हम अभी देखेंगे, ठीक है। तो पहले तो इसका डेफिनेशन पता कर लेंगे। Capital Conservation Buffer was introduced to ensure that banks have an additional layer of usable capital that can be drawn down when losses are incurred, ठीक है। अब समझते ये है क्या, ठीक है। Capital Conservation Buffer, Capital Conservation Buffer में बासेल नॉर्म थ्री ये कहता है कि जब कोई बैंक, ठीक है, जब कोई बैंक लॉस इनकर कर रही हो, ठीक है, ये मान लो ये पीएनबी है और पीएनबी में एक कुछ फ्रॉड हो गया, जैसे मान लो पहले वो नीरव मोदी ने फ्रॉड किया था, है ना, तो बैंक को बारह हजार करोड़ का नुकसान हो गया। तो बैंक को बारह हजार करोड़ का नुकसान हो गया तो कंज्यूमर सेंटीमेंट भी अफेक्ट होता है ना, है ना। लोग बारह हजार करोड़ का नुकसान हो गया, बैंक में फ्रॉड चल रहा है, तो लोग क्या करेंगे और वहां से विड्रॉ करेंगे मनी, है ना, विड्रॉ करने लगेंगे मनी, तो उनके पास डिपॉजिट कम आएगा और लोग विड्रॉ भी कर रहे हैं तो पैसे की कमी खलेगी उनको, है ना। ये सब चीजें क्या करते हैं, बैंक के जो फाइनेंशियल हेल्थ है और बैंक का जो बिजनेस है उस पर अफेक्ट करता है, ठीक है। तो ऐसी केस में क्या हो सकता है, ये फाइनेंशियल एंटिटी लाइक बैंक्स ये फेल हो सकती है, ठीक है, ये कोलैप्स कर सकती है, ठीक है। इनके पास डिपॉजिट कम आ रहा है और विड्रॉल ज्यादा हो रहा है, तो लेंडिंग के लिए पैसा भी नहीं बचेगा, तो ये बिजनेस कहाँ से करेंगे, है ना। तो बैंक को ऐसे केस में क्या होता है, लॉस होता है बहुत। तो ये ऐसी कंडीशन में, ऐसी जो एडवर्स कंडीशन आती है बैंक बिजनेस में, इसको टैकल करने के लिए क्या है, Capital Conservation Buffer, ठीक है। बफर मतलब क्या होता है, शॉक, शॉक अब्जॉर्बिंग कैपिटल इसको बोलते हैं। तो ये Capital Conservation Buffer हमको एडिशनली इंश्योर करना है। ये कितना होना चाहिए, 2.5%, ठीक है। अब 2.5% ये होना चाहिए, पर किसका 2.5% और क्या चीजें इसमें इन्वॉल्व होनी है, ठीक है। तो इस पे भी बासेल नॉर्म 3 में बात की गई है। ये क्या बोल रहे हैं, it must be met with Common Equity Tier 1 capital only, ठीक है। ये देखो यहाँ पे, and is set at 2.5% of total risk weight asset, ठीक है। The buffer was implemented in full as of 2019 and is set at 2.5% of total risk weight asset, ठीक है। टोटल रिस्क वेट असेट जो है उसका 2.5% चाहिए ये Capital Conservation Buffer. अब ये क्या है ये हम देखते हैं। पहले हम समझेंगे कि, कि रिस्क वेट असेट क्या होता है। रिस्क वेट असेट मान लो एग्रीकल्चर, ये सभी चार डोमेन है, ठीक है। इस चार डोमेन में बैंक ने कर्जा दिया है। एग्रीकल्चर में 500 करोड़ का कर्जा दिया है, एमएसएमई में 1000 करोड़ लोन्स बांटे हैं, इंडस्ट्री में 2000 करोड़ और government सिक्योरिटी में 5000 करोड़ उन्होंने इन्वेस्ट किए, ठीक है। तो जो भी लोन दिए वो बैंक के असेट हो गए। अगर असेट हो गए, आपने लोन दिया तो उसमें कुछ रिस्क इन्वॉल्व होता है। जैसे एग्रीकल्चर में मैक्सिमम रिस्क होता है, रिस्क होता है, क्योंकि कब जाके कोई क्रॉप डिसीज आ गया, कब कहीं पे फ्लड आ गया, कहीं पे ड्रॉट आ गया, ज्यादा प्रोडक्शन की वजह से भी बहुत बार भाव गिर जाते हैं। तो एग्री फार्मर्स को क्या है, नुकसान हो जाता है उससे। अगर फार्मर को नुकसान हो गया तो जो उन्होंने लोन दिए वो वापस नहीं आएगा, है ना। तो इसके लिए उसको बोलते हैं हम रिस्क। तो मान लो अज्यूम करो कि एग्रीकल्चर में रिस्क है 65%, है ना। मतलब जितने भी हमने 100 रुपए लोन दिए तो 65% रिस्क ही असेट है कि 65 रुपीज वापस आने की चांस नहीं है इतना। ये, ये अज्यूम्ड फिगर है, ठीक है, रिस्क हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो 500 करोड़ का 65% अगर रिस्क है तो इन दोनों का प्रोडक्ट कितना आएगा, 325 करोड़। मतलब 325 करोड़ जो है वो, वो वापस ना आने के चांसेस है। ये रिस्की वेट, रिस्की असेट हो गया, है ना। एमएसएमई में 1000 करोड़ बांटा, रिस्क है 30%, तो 300 करोड़ वापस ना आने के चांसेस है, ये रिस्की हो गया, है ना। वैसे ही in the same case industry में 700 करोड़ रिस्की असेट है, लेकिन government सिक्योरिटीज में ना 0% रिस्क होता है। आपने जितना भी इन्वेस्ट किया government सिक्योरिटीज में उतना पैसा आपको वापस मिलेगा, ठीक है। तो government सिक्योरिटीज में रिस्क, रिस्की एसेट कितनी है, 0। तो इन सब, सब का टोटल अगर हम करेंगे तो वो आता है 1325 करोड़, 1325 करोड़। हमने लेंड कितना किया है, 8500 करोड़, लेकिन रिस्की वेट असेट कितना है, 1325। तो इसका 2.5% हमको चाहिए।
इसका 2.5% जितना भी आता हो ये अमाउंट, ठीक है, इसका 2.5% हमको Capital Conservation Buffer चाहिए, ठीक है। तो ये Capital Conservation Buffer फिर हम किसके इन टर्म्स ऑफ व्हाट हम ये Capital Conservation Buffer इंश्योर करेंगे? हमको ये गोल्ड में 2.5% चाहिए या हार्ड कैश में चाहिए या इक्विटी में चाहिए, किसमें चाहिए 2.5%, है ना, या government सिक्योरिटीज में 2.5% चाहिए, इन्वेस्ट करके रखना है, तो वो हमको समझना है। तो 2.5% ये क्या बोल रहा है, 2.5% इनको Common Equity Tier 1 में चाहिए। ये कैपिटल है, Common Equity Tier 1 capital होता है, ठीक है। तो ये Common Equity Tier 1 capital क्या होता है, Common Equity Tier 1 capital मतलब जो बैंक के पास शेयर्स है, ठीक है, या फिर जो रिटेन्ड अर्निंग्स है, उन्होंने मान लो किसी असेट में government सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करके कुछ पैसा कमाया, या फिर किसी का जो कोलेटरल या मॉर्टगेज है वो लिक्विडेट करके पैसा कमाया है ना, ये जो अर्निंग्स होती है वो भी Common Equity Tier 1 capital में आती है। ये बैंक का कोर कैपिटल होता है, ठीक है, ये हाईली लिक्विड होता है, हाईली मतलब क्या डिपेंडेबल कैपिटल होता है, जो अगर जो अगर बैंक लॉस कर रही है तो इसको तुरंत आप लिक्विडेट करके वो लॉस आप कवर कर सकते हैं, ठीक है। सरप्लस स्टॉक्स है, है ना, सरप्लस स्टॉक्स मतलब क्या, मान लो कि आपको होल्डिंग के लिए 51% चाहिए, है ना, लेकिन आपके पास 70% स्टॉक्स है, तो इसमें का कुछ परसेंट एटलीस्ट कुछ 5-6% बेच के पैसा आप इकट्ठा कर लो, रेज, मनी रेज कर लो और उससे आपका जो भी लॉसेस है वो कवर कर लो, ठीक है, वो हो गए आपके surplus stock. Shares held by subsidiaries, ठीक है, मान लो SBI की कुछ सब्सिडरीज है, पहले इसके पास सब्सिडरीज थी, स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद था, है ना, स्टेट बैंक ऑफ पटियाला था, ऐसे सब्सिडरीज होती है बैंकों की, है ना। तो ये बैंकों की सब्सिडरी की भी शेयर्स होते हैं, तो पेरेंट कंपनी के नाते वो शेयर बेच के भी ये लोग फंड रेज कर सकते हैं, तो उसको बोलेंगे हम क्या, Common Equity Tier 1 capital. तो Capital Conservation Buffer की हम जो बात कर रहे थे कि भाई 2.5% चाहिए ऑफ रिस्क वेट असेट, तो वो किसमें इन टर्म्स ऑफ व्हाट चाहिए, in terms of Common Equity Tier 1 capital चाहिए। और Common Equity Tier 1 capital क्या है, ये चार, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि कॉमन Capital Conservation Buffer क्या होता है। ये बेसिकली क्या होता है, ये बेसिकली वो होता है कि आपकी बैंक इन, इन केस अगर लॉसेस इनकर कर रही है तो वो लॉसेस कैसे कवर किया जाए, तो उसके लिए हमको कुछ कैपिटल चाहिए, है ना, कुछ कंजर्वेशन बफर चाहिए बैंक में, तो वो वही होता, कुछ वही होता है ये Capital Conservation Buffer in terms of money, in terms of CET Tier 1 capital ये इंश्योर करता है, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं <clears throat> कि ये Capital Conservation Buffer as of now इसका स्टेट क्या है।
ठीक है, हम 2.5 परसेंट मेंशन मेंटेन कर रहे हैं क्या हमारी बैंकिंग इंडस्ट्री में? RBI इंश्योर कर रहा RBI इंश्योर कर रहा है क्या कि सभी बैंक 2.5 परसेंट इंश्योर करे? तो ये RBI का सर्कुलर है, ये पब्लिक डोमेन में है, ये फिफ्थ फरवरी को लॉन्च हुआ था इसी साल, ठीक है। तो इस सर्कुलर में RBI क्या बोल रहा है? RBI में बोल रहा है कि ये कोरोना के चलते, पैंडेमिक के चलते 2.5 परसेंट Capital Buffer जो ये सिक्स सॉरी फोर इंस्टॉलमेंट में ये कवर करने वाले थे 2.5 परसेंट, ठीक है। तो इनके एज ऑफ नाउ one point eight one point eight seven five इतना इनका कवर हो चुका है, ठीक है। मतलब ये 6.625 के चार किश्तों में, ठीक है, 0.625 के चार किश्तों में इनको 2.5 तक जाना था, लेकिन इसके जो है तीन ही इंस्टॉलमेंट हम कंप्लीट कर पाए, ठीक है, तीन इंस्टॉलमेंट हम कंप्लीट कर पाए, चौथा जो इंस्टॉलमेंट है वो अभी बाकी है, ठीक है। जब चौथा हम इंस्टॉलमेंट हम कंप्लीट कर लेंगे तो हम 2.5 Capital Conservation Buffer पूरा इंश्योर कर पाएँगे, ठीक है। लेकिन एज ऑफ नाउ कोरोना और पैंडेमिक के चलते बैंकों की हालत जो है वो खराब है, है ना, रेवेन्यू कम जनरेट हो रहा है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज उतनी नहीं है, तो जो रेवेन्यू है वो अफेक्ट हुआ है बैंकों का, और उसीलिए ये क्या कर रहे हैं, Capital Conservation Buffer को अभी इन्होंने हाल्ट दिया है। कब तक? फ्रॉम अप्रैल 2021 से अक्टूबर 2021 तक, ठीक है। इस बीच में जो है ये Capital Conservation Buffer को रिलैक्सेशन दिया है, है ना। तो ये अभी एज ऑफ नाउ ये सिचुएशन है Capital Conservation Buffer की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब देखेंगे कि भाई क्या Counter Cyclical Buffer क्या होता है, ठीक है। Counter Cyclical Buffer, ये साइकिल किस बारे में बात कर रही है? ये बात चल रही है इकोनॉमिक साइकिल पे, ठीक है। इकोनॉमी का साइकिल होता है, ये भी मैंने बासल थ्री के वेबसाइट से लिया है, ब्यूरो ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट की वेबसाइट से लिया है, लेकिन ये भी बहुत कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज में दिया है, ये मैं आपको इजी लैंग्वेज में बताता हूँ कि ये है क्या, ठीक है। पहले तो समझते हैं ये साइकिल क्या है। ये साइकिल है आपकी इकोनॉमिक साइकिल। इकोनॉमिक साइकिल में क्या होता है, कुछ पीरियड आप होता है आपका बूम का, ठीक है, फिर स्लो डाउन आता है, स्लो डाउन आएगा, फिर से ये इकोनॉमी आपकी ग्रो करेगी, फिर से बूम आएगा और फिर से ये फिर स्लो डाउन की तरफ आगे बढ़ेगी इकोनॉमी। ये एक इकोनॉमी की एक साइकिल होती है, ये हर तीन चार साल बाद, दो साल बाद ऐसे ये आ, आएगी, पक्का आएगी ये, ठीक है, क्योंकि इकोनॉमिक साइकिल है, बूम बूम होगा कुछ पीरियड, फिर स्लो डाउन का पीरियड आएगा, तो इसको बोलते हैं हम साइकिल। अब इसको काउंटर करना है कुछ Capital से, उससे रिलेटेड है ये आपका Counter Cyclical Buffer. तो वो क्या है पहले हम समझ लेते हैं। देखो ध्यान से समझना, जब आपका आपकी इकोनॉमी अच्छे से ग्रो कर रही है, बूम का पीरियड है, ठीक है, बूम का पीरियड है मतलब क्या, इकोनॉमिक ग्रोथ एडिक्वेट है, मतलब मान लो इंडिया में अराउंड 6.5 परसेंट या 8 परसेंट है ना, 9 परसेंट ऐसा इकोनॉमी ग्रो कर रही है, ठीक है। फिर इन्फ्लेशन भी मॉडरेट है, ठीक है, इन्फ्लेशन मॉडरेट है मतलब क्या, टू टू सिक्स परसेंट के बैंड में है, है ना।
Four percent, four point five percent ऐसा मॉडरेट लेवल पे इन्फ्लेशन चल रहा है। उसके बाद में जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज है वो एडिक्वेट है, मार्केट में इकोनॉमिक एक्टिविटीज अच्छे से चल रही है। जो हाई फ्रीक्वेंसी इंडिकेटर्स है, हाई फ्रीक्वेंसी इंडिकेटर्स मतलब क्या, आपका स्टील का सेल्स हो गया, ठीक है, फिर आपका टू व्हीलर का सेल्स हो गया, फिर आपकी जो जीएसटी ई वे बिल है, जीएसटी ई वे बिल, ये भी अच्छे अच्छा ग्रोथ रिकॉर्ड कर रही है। इसका मतलब क्या है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी एक्टिविटी अच्छे से चल रही है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी अच्छे से चल रही है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है कि इकोनॉमी में इकोनॉमिक ग्रोथ चल रही है, बूम पीरियड है अभी, है ना। तो इस केस में क्या होता है, अगर किसी इंडस्ट्री को या एमएस एमएसएमईज को, किसी इंडिविजुअल बिजनेसमैन को या फिर रिटेल रिटेल इन्वेस्टर या फिर आपके हमारे जैसे जो कॉमन सिटीजन्स हैं, उनको क्या करती है बैंक लोन बांटेगी, है ना। क्योंकि लोन देना चाहिए, क्योंकि मार्केट में डिमांड होगी, मार्केट में सप्लाई है तो डिमांड भी चाहिए, है ना। मार्केट में डिमांड करेंगे तभी तो इकोनॉमिक एक्टिविटी चलती रहेंगी। तब ये बैंक क्या करते हैं, ये बूम वाले पीरियड में काफी सारा जो लोन्स है वो इंडस्ट्री को देंगे, इंडस्ट्री को देंगे, एमएसएमईज को देंगे, फार्मर्स को देंगे, कॉमन सिटीजन्स को भी देंगे, ठीक है। तो इस सिचुएशन में क्या होता है, बैंक इंश्योर हो जाती है कि नहीं भाई इकोनॉमिक एक्टिविटी अच्छे से चल रही है तो जो भी लोन देंगे उसकी ईएमआई जो है वापस आएँगे, ईएमआई वापस आएँगे तो उस पर बैंकों को इंटरेस्ट मिलेगा, उस इंटरेस्ट से क्या है बैंकों का जो रेवेन्यू जनरेट होगा उनका प्रॉफिट भी बनेगा, ठीक है। ये सिचुएशन होती है बूम वाले पीरियड में जब इकोनॉमिक एक्टिविटी एक्टिविटी अच्छे से चल रही है, ठीक है। अब हम बात करते हैं जब स्लो डाउन आएगा, ठीक है। अब एक्टिविटीज आगे बढ़ी स्लो डाउन की तरफ। स्लो डाउन मतलब क्या, आपकी जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो धीरे से वो धीरे हो जाता है, वो स्लो हो जाता है, है ना। मान लो अगर पहले फाइव परसेंट से ग्रो कर रही थी इकोनॉमी तो अब वो चार परसेंट से कर रही है, फिर कुछ दिनों बाद साढ़े तीन पे ही आ गई, फिर कुछ दिनों बाद तीन परसेंट पे आ गई, इसको बोलेंगे हम स्लो डाउन, ठीक है। ग्रोथ हो रही है लेकिन स्लो हो रही है। तो अब क्या हो रहा है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज कम हो गई, इकोनॉमिक एक्टिविटीज कम हो गई, फिर बैंकों के जो ईएमआई है वो भी वापस आना कम हो गया, एनपीएस में कन्वर्ट हो रहे हैं लोन, है ना। तो ईएमआई वापस कम आना शुरू हो गया तो फिर प्रिंसिपल अमाउंट भी वापस कम आना शुरू हो गया, इंटरेस्ट भी वापस कम आना शुरू हो गया, तो बैंकों की प्रॉफिटेबिलिटी पे अफेक्ट होता है, है ना। तो पैसा कम वापस आ रहा है तो उनको लेंडिंग के लिए भी पैसा कम बचेगा बैंकों को, है ना। SBI हो, कैनरा बैंक हो, इनके पास अगर पैसा ही कम आ रहा है वेरियस सोर्सेज से, डिपॉजिट भी कम हो रहा है, तो इनके पास लेंडिंग के लिए पैसा नहीं बचेगा ना। तो स्लो डाउन में अगर हम लेंड नहीं करेंगे तो मार्केट में इकोनॉमिक एक्टिविटीज बढ़ेंगी कैसे, इकोनॉमिक डिमांड बढ़ेगी कैसे, है ना। स्लो डाउन में इनके पास फंड का क्रंच हो जाता है टू लेंड, है ना, लेंडिंग एक्टिविटीज ये लिमिटेड कर देते हैं। तो इस इकोनॉमिक साइकिल को काउंटर करने के लिए हमको बफर चाहिए, इस शॉक को एब्जॉर्ब करने के लिए हमको बफर चाहिए, उसको बोलते हैं हम Counter Cyclical Buffer, ठीक है।
ताकि क्या हो सके, अगर हम counter counter cyclical buffer ensure करें 0 टू 2.5 परसेंट, तो हम ये ये जो स्लो डाउन वाला पीरियड है ये वाला, यहाँ पे भी हम लेंडिंग एक्टिविटीज जारी रख सकते हैं, है ना। लेंडिंग एक्टिविटीज कंटिन्यू रहेगी, लेंडिंग एक्टिविटीज कंटिन्यू रही तो मार्केट में लोगों के पास पैसा पहुंचेगा, लोगों के पास पैसा पहुंचेगा तो इकोनॉमिक एक्टिविटी फिर से हम इंश्योर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम ये Counter Cyclical Buffer जो है ये इंश्योर करते हैं। इसका जो Counter Cyclical Buffer है वो 0 से 2.5 परसेंट के बीच में होना चाहिए, ठीक है। मिनिमम 0 परसेंट और मैक्सिमम 2.5 परसेंट, ये आपका सेंट्रल बैंक डिसाइड करेगा। बासेल नाम तो करता है 0 से 2.5 परसेंट होना चाहिए। फिर रिस्पेक्टिव सेंट्रल बैंक जो कि रेगुलेटरी अथॉरिटी होती है वो डिसाइड करेगा कि भाई ये एक्चुअल में होना कितना चाहिए, ठीक है। इसके बारे में और कुछ भी हमको पढ़ना होता है RBI Grade B के लिए, NABARD Grade B के लिए, इसका डिफरेंस क्या है, सिग्निफिकेंस और इकोनॉमिक एक्टिविटीज में क्या होता है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी में इसको कैसे यूज कर सकते हैं, है ना, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट में ये कहाँ पे यूज होता है। तो ये सब चीजें डिटेल कोर्स में हमको पढ़ाई जाएँगी। तो आपका, आपको ये सब और डिटेल में पढ़ना है, इससे रिलेटेड और भी चीजें पढ़नी है तो आप हमारे कोर्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। आपको ये वीडियो अगर पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है। तब तक।